गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में एक बार फिर। वाइटलिटी ब्लास्ट 2022 का semifinal number two Hampshire versus Somerset खेला जाएगा आज 16 जुलाई शाम को साढ़े सात बजे। इस मैच का डिटेल एनालिसिस कर, करेंगे अपन इस वीडियो में। आ, उससे पहले जो भी चैनल पर नया है मेक श्योर कि आप चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और जिसने सेमीफाइनल नंबर वन का वीडियो नहीं देखा है चैनल पे जाओगे मिल जाएगा। यॉर्कशायर वर्सेस लैंकशायर का सेमीफाइनल नंबर वन है, अच्छा मैच है इन्वेस्टमेंट के लिए, वो इससे बेटर मैच है इन्वेस्टमेंट के लिए, तो जिसने नहीं देखा है जाके देख सकता है, फिर आप इस मैच पे आ जाना, ठीक है। आ, ये भी एजबेस्टन क्रिकेट ग्राउंड बर्मिंघम में खेला जाएगा। सारे के सारे semifinal one, semifinal two, final सारे के सारे एजबेस्टन में मैचेस होंगे। तो इसका जो वेन्यू का रिकॉर्ड है वो भी मैंने लास्ट वीडियो में समझा के रखा है, उसमें आप जाओगे तो आपको वेन्यू कैसा क्या बिहेव करता है सब कुछ आपको पता चल जाएगा। मैं यहाँ पे सीधा टीम्स की परफॉर्मेंस, स्क्वाड और प्लेइंग इलेवन पे आता हूँ। तो हैम्पशायर से स्टार्ट करता हूँ। हैम्पशायर पंद्रह मैचेस खेले हैं सीजन, दस जीती है, पाँच हारी है। कैप्टन जेम्स विंस है और इस टूर्नामेंट के हाईएस्ट रन गेटर भी जेम्स विंस हैं, ठीक है। सॉमरसेट की बात करूँ, पंद्रह मैचेस खेले उन्होंने, ग्यारह जीती है, सिर्फ चार हारी है, यानी कि हैम्पशायर से एक मैच ज़्यादा जीती है सॉमरसेट की बात करूँ तो। और जो इनके कैप्टन हैं वो चेंज होते रहते हैं, ठीक है। अभी के लिए जो इनके कैप्टन थे वो यहाँ पे आप देखोगे तो पता चल जाएगा, टॉम एबेल थे। जब स्टार्टिंग में आए थे तो कोई और था, क्योंकि प्लेयर्स जो है इंटरनेशनल ड्यूटीज़ के लिए जाते रहते हैं, तो फिर इनके जो कैप्टन है वो चेंज हो जाते हैं, ठीक। आगे चलते हैं, स्क्वाड देखते हैं अपन हैम्पशायर का, वहाँ से स्टार्ट करते हैं। उनके प्लेइंग में अपन पहले देखते हैं जेम्स विंस, कंपटीशन का टॉप स्कोरर सिक्स फिफ्टी थ्री रन के साथ पंद्रह मैचेस में कैप्टन है अपनी टीम के। ओपन करेंगे किसके साथ, इनके जो विकेट कीपर हैं बेन मैकडर्मट, दोनों। वन डाउन आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे यहाँ से टॉम प्रेस्ट, टू डाउन आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे वेदरली, उनके साथ रोजेस वीटली, फिर जेम्स फुलर, लियाम डॉसन, फिर आते हैं आपके यहाँ से नेथन एलिस बॉलर, ठीक है। डोनाल्ड अगर बॉलिंग खिलाते हैं तो क्रिस वुड और स्कॉट करी, साथ में मोजोन क्रेन एक लेग स्पिनर इनके पास मौजूद है। तो ये है इनका पूरा स्क्वाड। इनकी प्लेइंग इलेवन क्या होती है उस पर जाने से पहले अगर मैं थोड़ा सा आपको सोमरसेट के बारे में बताऊं तो सोमरसेट अपने पिछले पाँच में से चार मैच जीत के आ रही है। उनके लिए जो लीडिंग रन स्कोरर है, हाईएस्ट रन स्कोरर है, वो राइली रूसो है, छः सौ रन बना चुके हैं इस टूर्नामेंट में। और उनके लिए जो लीडिंग विकेट टेकर है वो लुइस ग्रिगोरी है, पंद्रह मैचेस लुइस ग्रिगोरी ले चुके हैं इस टूर्नामेंट की अगर मैं बात करूँ तो, ठीक है। आते हैं प्लेइंग इलेवन पे हैम्पशायर की, तो बेन मैकडर्मट, जेम्स विंस आपको ओपन करते दिख जाएंगे। चौदह मैचेस में तीन सौ चालीस रन मैकडर्मट, तेरह मैचेस में छः सौ बाईस रन जेम्स विंस। और लास्ट अगर आप क्वार्टर फाइनल के मिला लोगे तो सिक्स फिफ्टी एट रन है टोटल जेम्स विंस के, ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्स के एवरेज पे, ठीक है। तो सबसे बेस्ट अगर किसी ने किया है वाइटलिटी ब्लास्ट में तो वो जेम्स विंस है। उनके बाद टॉम प्रेस्ट, ग्यारह मैचेस टू फोर्टी एट रन, चौबीस का एवरेज इनका है। जो वेदरली तेरह मैचेस टू सेवेंटी सिक्स रन। फिर आते हैं Toby Albert, nine matches eighty three run, Rogers Wheatley चौदह मैचेस 158 रन। फिर ऑलराउंडर स्टार्ट हो जाते हैं इनके, जिसमें जेम्स फुलर, लियाम डॉसन है, चौदह matches two sixty five run James Fuller, साथ में सोलह विकेट। लियाम डॉसन चौदह मैचेस एटी फाइव रन सत्रह विकेट, ठीक है। फिर आते हैं इनके bowlers, right arm fast medium Chris Wood तेरह मैचेस उन्नीस wicket, Bradley Wheal second innings के स्पेशलिस्ट हैं, दस मैचेस उन्नीस विकेट। मोजोन क्रेन की बात करूं तो आपको ग्यारह मैचेस दस विकेट इनके नाम दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये है आपकी प्लेइंग इलेवन किसकी, हैम्पशायर की तरफ से। इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली दोनों ओपनर्स इनके जो रन बनाते हुए आ रहे हैं, McDermott, Vince, Tom Prest part time off spinner है, बैटिंग ठीक ठाक कर लेते हैं, लेकिन आ, एक चीज़ जो है आपको टेम्प्ट करेगी आज इनको लेने के लिए वो ये है कि सामने जो सोमरसेट है उनके पास लेफ्टी मौजूद है। लेफ्टी आप देखोगे मिडिल ऑर्डर में आपको एक तो राइली रूसो दिख जाएंगे, ठीक है, दूसरे आपको लेमन बॉय दिख जाएंगे, टॉम लेमन बॉय के साथ आप टॉम एबल देखोगे और साथ में लुइस ग्रिगरो ही आएंगे, तो बहुत सारे लेफ्टी मौजूद है, तो आप टॉम प्रेस आज पिक कर सकते हो, ऑफ स्पिन डाल देंगे पार्ट टाइम, एटलीस्ट दो ओवर टॉम प्रेस से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो टॉप थ्री अपन यहाँ से ले लेंगे, ठीक है। फिर आ, क्योंकि मैंने टॉम प्रेस ले लिया है, मतलब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ टॉप ऑर्डर रन बनाएंगे, तो मिडिल ऑर्डर में पूरा मिस करूँगा, फिर आऊँगा मैं इनके ऑलराउंडर्स की तरफ, जिसमें से मैं जेम्स फुलर और लियाम डॉसन दोनों को पिक करूँगा, एक स्पिनर एक मीडियम पेसर, साथ में दोनों बैटिंग करके देते हैं। तो ये मेरे पांच प्लेयर्स हो जाएंगे हैम्पशायर की तरफ से। इनकेस हैम्पशायर पहले बॉल डालता है तो मैं एक और मीडियम पेसर लूँगा एक्स्ट्रा, ब्रैडली व्हील या फिर क्रिस वुड, दोनों में से कोई एक लूँगा, जिसे भी लूँगा अपडेट कर दूंगा आपको टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। मोसन क्रेन को आपको कब लेना है, ग्यारह मैचेस में दस विकेट। दो से तीन साल पहले मोसन क्रेन की वैल्यू बहुत थी, बहुत अच्छे लेग स्पिनर थे ऑस्ट्रेलिया के डोमेस्टिक सर्किट में, लेकिन रिसेंटली जो है परफॉर्मेंस उतना अच्छा रहा नहीं है मौसम क्रेन का। अगर ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो तो ज़रूर ट्राई करना मौसम क्रेन को, ठीक। आगे चलते हैं सोमरसेट के स्क्वाड की तरफ। Will Smith, Tom Banton, इनके दोनों opener, one down Rilee Rossouw, two down Tom Abell, उसके बाद लेमन बॉय आपको दिख रहे हैं, ग्रिगोरी, बेन ग्रीन, सारे के सारे प्लेयर्स हैं। अब दिक्कत क्या हुई, इनके पास जॉश डेवी अवेलेबल नहीं है, ठीक है, और साथ में क्रेग ओवरटन, क्योंकि दोनों जो है इंटरनेशनल ड्यूटी पे गए, इंग्लैंड ओडीआई जो चल रहा है India के अगेंस्ट, वहाँ पे ओवरटन भी हैं, वहाँ पे जॉश डेवी भी हैं। तो ओवरटन की जगह आपको जैक ब्रुक्स देखने को मिल जाएंगे, ये भी राइट आर्म मीडियम पेसर है और ये भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं ओवरटन की तरह, ठीक है। जॉश डेवी की जगह आपको कैसी एल्ड्रिज देखने को आ, मिल सकते हैं खेलते हुए। अब होगा क्या कि Josh Davey left arm medium pacer है, बस एक दिक्कत है कि कैसी एल्ड्रिज जो है राइट आर्म मीडियम पेसर है। अब इनके पास लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर नहीं बचा है और ये फ़ायदा हुआ हैम्पशायर को, दोनों राइटी बैट्समैन थे, अगर लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर होता तो थोड़ा अच्छा होता जॉश डेवी की तरह, लेकिन अब उनके पास बचा नहीं है, तो बेन मैकडर्मट और जेम्स विंस के पास एडवांटेज है। इनकी मैं बॉलिंग स्ट्रॉन्ग क्यों बोल रहा था, देखोगे तो पीटर सिडल इनके पास मौजूद है, ठीक है, पहला तगड़ा बॉलर। दूसरा इनका देखोगे तो बेन ग्रीन जो चौदह मैचेस में सत्रह विकेट ले चुके हैं वो। तीसरा आप देखोगे तो लुइस ग्रिगोरी चौदह मैचेस में तेरह विकेट ये भी ले चुके हैं, अब पंद्रह हो चुके हैं अगर आप क्वार्टर फाइनल के मिला लोगे तो। तो ये तीन बॉलर्स हैं इनके पास जो अच्छा खासा करके दे रहे हैं, तो दिक्कत आ सकती है हैम्पशायर को।
ठीक है। टॉम बैंटन के रिकॉर्ड्स अगर आप देखोगे, चौदह मैचेस दो सौ seventy four run, Will Smeed चौदह मैचेस तीन सौ अस्सी रन, दोनों ओपन करते हैं। राइली रूसो चौदह मैचेस छः सौ रन अब हो चुके हैं। टॉम एबल चौदह matches three fifty one run, Lemon Boy चौदह matches one fifty six run, Lewis Gregory चौदह मैचेस एक सौ इक्कीस रन, बेन ग्रीन चौदह मैचेस सत्रह विकेट प्लस एक सौ पच्चीस रन, योलोफ वंडर मर्वे चौदह मैचेस में सात विकेट, ओवरटन अब खेलेंगे नहीं, ब्रुक्स है इनकी जगह, डेवी है नहीं, कैसी एल्ड्रिज खेलेंगे इनकी जगह, पीटर सिडल नौ मैचेस में चौदह विकेट ये ले चुके हैं, ठीक है। तो ये थी सोमरसेट की प्लेइंग इलेवन और उनके रिकॉर्ड्स। अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करोगे तो मुझे अभी भी हैम्पशायर से देखोगे तो ऐसा कोई न्यू बॉल बॉलर दिख नहीं रहा है हैम्पशायर की टीम में। ब्रैड व्हील, क्रिस वुड हैं, फर्स्ट इनिंग में अच्छा कर सकते हैं, तो टॉम बेंटन एक्सपेक्ट करो कि आज अर्ली डिपार्ट कर सकते हैं। Will Smeed आपको रन बनाते हुए दिख सकते हैं, रूसो आपको रन बनाते हुए दिख सकते हैं और साथ में टॉम एबल। इन तीनों से मैं रन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। फिर ना लेमन बॉय लूँगा, उसके बाद मैं ग्रिगरॉय और बेन ग्रीन पिक कर लूँगा। तो ये मेरे पांच प्लेयर्स इधर से हो जाएंगे, तीन बैट्समैन, दो ऑलराउंडर और फिर एक बॉलर मैं पिक करूँगा जो कि मेरे पीटर सिडल रहेंगे, ठीक है। तो ये छः प्लेयर्स मैं देख रहा हूँ सोमरसेट की तरफ से। तो दोनों ही टीम से मैंने आपको बता दिए प्लेयर्स, प्लेइंग इलेवन, रिकॉर्ड, साथ में इंपॉर्टेंट प्लेयर्स। अब आगे चलते हैं, टीम्स प्रिपेयर करते हैं इलेवन चैलेंजर्स ऐप पे। जिसने डाउनलोड नहीं किया है भाई बहुत कुछ मिस कर रहे हो, कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है इलेवन चैलेंजर्स ऐप की, डाउनलोड कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है। आते हैं पहला कॉम्बिनेशन बनाते हैं कि अगर सोमरसेट पहले बॉल डालता है तो हमें क्या करना है, ठीक है। सोमरसेट पहले बॉल डालेगा तो पीटर सिडल, जॉश डेवी के सिलेक्शन परसेंटेज सेवेंटी वन है लेकिन वो खेलेंगे नहीं, ठीक है। पीटर सिडल हमें पिक करना है। दूसरा आ, जो हमारा मीडियम पेसर होगा सोमरसेट की तरफ से वो यहाँ से बेन ग्रीन होगा, तो दो मीडियम पेसर अपन को मिल गए। तीसरा लुइस ग्रिगरोई है। तो ये तीन बॉलर्स हम पिक करेंगे अगर सोमरसेट पहले बॉल डालता है तो। अब हैम्पशायर की बैटिंग सर्टन है, मैंने आपको बता दिया था, बेन मैकडर्मट हम पिक करेंगे, जेम्स विंस, और साथ में जो हम रिस्क लेने वाले हैं टॉम प्रेस्ट पे, उन्हें अपन पिक कर लेंगे। सिलेक्शन परसेंटेज ज़ीरो है अभी। आ, ये तीन प्लेयर्स अपने रहेंगे बैटिंग से और ये तीन प्लेयर्स अपने रहेंगे बॉलिंग से, और ये है हमारा कोर अगर सोमरसेट पहले बॉल डालता है तो। अब हमें क्या करना है, अब हमें हैम्पशायर की बॉलिंग पिक करनी है। हैम्पशायर से जो न्यू बॉल बॉलर है क्रिस वुड, उन्हें मैं पिक कर लूँगा। साथ में ब्रैड व्हील, नेथन एलिस, दोनों में से आपके पास एक का ऑप्शन होता है। मैं व्हील की तरफ जा रहा हूँ। यूजुअली देखा गया है सेकेंड इनिंग में ब्रैडली व्हील अच्छा करते हैं, ठीक है। अब हमें बैटिंग पिक करनी है सोमरसेट से, तो राइली रूसो, Will Smith और टॉम एबल, जैसा मैंने आपको बताया मुझे लगता है कि रन बनाएंगे। जो सेफ प्लेयर्स हैं उनके लिए एक चॉइस है, एबल ड्रॉप कर दो और टॉम बेंटन पिक कर लो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, दो कीपर के साथ आप जाओगे जा सकते हो, ठीक है। टॉम बेंटन आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिख जाएंगे। तो जो सेफ प्लेयर्स हैं उनके लिए ये है, जो रिस्क ले सकते हैं उनके लिए ये है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो बेन मैकडर्मट, जेम्स विंस और राइली रूसो तीनों के तीनों आ, फेवरेट है जनता के कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, सबसे ज़्यादा फेवरेट रूसो होंगे, उसके बाद मैकडर्मट, उसके बाद विंस। मेरे जो कैप्टन वाइस कैप्टन हैं वो आपको थोड़े से अलग दिख सकते हैं, आ, आ, मतलब थोड़ा सा रिस्क मैं लेना पसंद करता हूँ तो वो चीज़ मैं करूँगा। अगर हैम्पशायर जो है आ, पहले बॉल डालता है तब मैं ये रिस्क लूँगा कि मैं पीटर सिडल को कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी दूँ, और अगर हैम्पशायर पहले बॉलिंग बैटिंग करता है तो फिर मैं सेफ जाऊँगा विंस और रूसो की तरफ, ठीक है। ये मेरा आ, पहला रहेगा। अगर दूसरा जो कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया उसकी तरफ जाना चाहते हो तो आप ये कर सकते हो, विंस और पीटर सिडल, ये चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है। सॉमरसेट पहले बॉल डाले तो सिडल डेथ में बॉल डालेंगे और डेथ में एटलीस्ट दो विकेट आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। अभी के लिए जो सेफ जा रहे हैं उनके लिए यही है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। बाकी रिस्की वगैरह के जो भी ऑप्शन है मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना और टीम्स के लिए वेट करना। टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ, कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मैं आपसे मिलूंगा फाइनल टीम्स लेके, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.